अब जो एफ्री वान्ट इस इस सुदीर एंड वेलकम यूटूब चैनल स्टडीविच सुदीर टूडवी डिसकस अब इसके बार में डिसकस करेंगे पिछली जो वीडियो थी उसके अंदर हमने जो डिसकस किया था वो क्लासिफिकेशन ऑफ मिन्रेल्स है उसके बार में डिसकस किया था जो फैरेस है इसके बार में डिसकस करेंगे इस वीडियो के अंदर और जो अगली जो वीडियो होगी हमारी उसके अंदर हम जो नोन फैरेस है उनके बार में डिसकस करेंगे चलिए पितली जो वीडियो है उस मरलब हांड्स में से 75 पर्षंट क्या होते हैं मेटल्ἵ मिलते में जदा जो मिनरल सा में से इसे संद्र?... और यह ज़एद्षान दिसे हैं वो आते हैं जो हलम हे नंतर सबसे ज़्यादे जो kum लिया यह base बोले जाते हैं किसका metal industry गा तो यह आपको आसानी से समझ आगी होगी आज हम इसके अंदर के वल दो जो फेरेश जो minerals होते हैं उनके बारे में discuss करेंगे iron ore और manganese इन दो के बारे में discuss करेंगे पहले बात करते है iron ore के जो iron ore है यह backbone है क्या है कि backbone of industrial development जो industry होती है उस्की backbone कहा जाता है क्यूं कहा जाता है यह बात और सुन लिजी आप क्यूंकि अधिक्यम जो exam है उसके अंदर यहीं पूछा जाता है कि iron को backbone क्यूं कहा जाता है इंड़ेश्टे की तो शेकी कहा जाता है कि हर इक जो इंडीश्टी जो high rearham क grain उसका प्रोडेक्ट हमों बनाती है और कुछ जो और जो इंडस्ट्री होती है जैसे कोटेज है और सुगर केन इंडस्ट्री है यह इनके अंदर क्या होती है कि जो मशीने जो इस्तिमाल की जाती है उन्हें मशीने किसे बनी होती है आईरेन से बनी होती है तो जो इंडस्ट्री होती मेगनेटाइट के अंदर 70% जो अरे और हए वो देखने को मिलता जो 30% उसके अदर हमें और भी चीजें कियमें यह के वहल आइरेन और है 70 जो अरेन और मिलता है में और जब की जो 30 जो परशेंट है उसके अंदर हमें और भी जो मिनरल सांव देखने को मिलते हैं जो सोयल है वो भी देखने को मिलेगी और भी जो कच्रा है वो भी इसी के अंदर है वो देखने को मिलता है excellent magnetic quality होती है इसकी जो quality होती है iron की वो सबसे अच्छे होती है फिर जो hematite है magnetite का तो मैंने आपको बता दिया hematite है उसके अंदर जो iron और है वो 50 से लेकर 60% के बीच में मिलते हैं पर यह सबसे ज़्यादे जो इस्तेमाल होता है वो होता है इंडस्ट्रियल आईरेन इसको इंडस्ट्रियल जो आईरेन हो भी कहा जाता है और सबसे ज़्यादे इसका कहा होता है इंडस्ट्री के अंदर इसका जो इस्तेमाल हो ज्यादा होता है और इसलिए इसको इंडस्ट् पिर भी इंडस्ट्री सब से की इस्तिमाल या सुय और घ्र zar हो तो इसके इत्राइब की लिए तो इस़ी आपके लिए कुस्ट्रों यह कि इसका क्या किसे इस्तिमाल क्या होता है प्रखंज using यह मेंने किसे पत coup यह बात Heinung Steel or Ferrous Magneze Alloyi Alloyi क्या होता इ का अलोयी के बारे में आपको बता दूआ अलओए होता है कि कोई भी दो Mineral साया फिर कोई दो Elamin शहां उनका Mixerар lot कहलाता है कि देखिए जो जो इस्तेमाल है कि देखिए हैच कर देखित इस्तेमाल है वो यूज इन मैनुफैक्टरिंग, की जो मैनुफैक्ट्रिंग होती है, जो इंडस्ट्रिया होती है, उनके अंदर यूज किया जाता है। औरीशा इस अधर लार्जस्ट प्रोडूश। अफ मेगनेज. यह जो वीडियो थी यह हमारे से q2 अगले दल के और अपको करेंगे और आपको वीडियो अच्छे लगी तो लाइक करहें और चैनल और इसके बहुता है खिसकेंडर है कि जो आइरन वो ज्यादा इस्तिमाल होता है कि जो हमेटाइट है वो जदे इस्तेमाल होता है इंडस्ट्री के अंदर ये कुछ की पॉइंट है आप एक बार वीडियो हम वो ध्यान से देख लेंगे तो आपके ये जो पॉइंट हो किलियर हो जाएंगे थेंक्यू